सो, ये है iQOO Z7 Pro। बाईस हज़ार रुपये इन्वेस्ट करके मैंने ये फ़ोन खरीदा विद बैंक डिस्काउंट। पर क्या आपको ये फ़ोन खरीदना चाहिए? तो बहुत ही शॉर्ट में और सिंपल वे में बताने की कोशिश करूंगा। I hope आपको वीडियो पसंद आए तो बस वीडियो को एक लाइक कर देना और चाहो तो आप सब्सक्राइब भी कर सकते हो। तो iQOO की टिपिकल बॉक्स पैकेजिंग के साथ में आपको बॉक्स में हर चीज देखने को मिलेगी, लाइक फोन, कुछ paper works, type C cable, charger और हाँ एक टीपीयू केस भी है, जिसको मैं बोलूंगा कि पहले दिन से यूज कर लेना, क्योंकि फोन जो है ना वो काफी ज्यादा पतला है और काफी स्लिपरी है। और पीछे की तरफ जो एजी ग्लास दिया है वहां पर कौन सा प्रोटेक्शन है इसको लेकर कोई इन्फॉर्मेशन नहीं है, तो ज्यादा अच्छा रहेगा कि आप इसको कवर के साथ यूज करें। वैसे देखने में फोन काफी ज्यादा प्रीमियम है, कर्व एजेस के साथ में बहुत ही कम थिकनेस लेकर आता है, साथ में मैट फिनिश भी दिया है और फोन काफी लाइट वेट भी है, सिर्फ 175 ग्राम के करीब है, जिससे फोन पकड़ने में काफी ज्यादा कंफर्टेबल फील होता है। वैसे मैंने इसका ब्लू कलर परचेज किया है जो मुझे ज्यादा अच्छा लग रहा था, जिसका नाम कुछ ब्लू लगून कुछ ऐसा है। अब ये होता क्या है I don't know, लेकिन एक सेकेंड, एलेक्सा ये लगून क्या होता है?
अनूप अथवा लगून किसी विस्तृत जलस्रोत जैसे समुद्र या महासागर के किनारे पर बनने वाला।
Alexa stop. आप इतना समझो कि समुद्र या फिर बीचेस के आसपास मिट्टी के ऊपर जो लहरों का पैटर्न बनता है ना, वैसा ही कुछ डिजाइन यहाँ पर आपको दिया है, जिसकी वजह से लग काफी सही रहा है। लेकिन फोन के हैप्टिक्स इतने अच्छे नहीं है, शायद जो वाइब्रेशन मोटर यूज की है वो इतनी अच्छी क्वालिटी की नहीं है। जिस तरह का प्रीमियम फोन ये लगता है, हैप्टिक्स थोड़े और बेटर हो सकते थे। लेकिन वहीं पे फोन का डिस्प्ले काफी कमाल का है। ये फोन एक full H D curve AMOLED display लेकर आता है, टेन बिट पैनल है, बेजल्स बहुत ही कम है, आउटडोर विजिबिलिटी भी कमाल की है क्योंकि ब्राइटनेस 1300 नीट्स तक चला जाता है। साथ में I P fifty two rating लेकर आता है। इसके अलावा वाइड वन, एल वन और एच डी आर टेन को भी सपोर्ट करता है। यूट्यूब पर फोर के एच डी आर काफ़ी अच्छे से काम कर रहा है। वन ट्वेंटी हर्ट्ज के साथ में डिस्प्ले आपको काफ़ी स्मूथ लगेगा, लेकिन ये हर जगह काम नहीं करता। जी हाँ, यूआई के अंदर काफ़ी अच्छे से काम कर रहा है, लेकिन जैसे ही यूट्यूब पर स्विच करते हैं सिक्सटी हर्ट्ज के ऊपर चला जाता है। तो I think ये छोटा बग है जिसको फिक्स करने की जरूरत है। बाकी डिटेल्स के अंदर कोई कमी नहीं है, डिस्प्ले एकदम शार्प है, चाहे डीप ब्लैक्स हो या फिर इसका कलर रिप्रोडक्शन बहुत ही अच्छा देखने को मिलता है। सिक्योरिटी के लिए तो डिस्प्ले के अंदर तो अंडर डिस्प्ले फिंगरप्रिंट सेंसर दिया है जो कि हर बार और काफी अच्छे से काम कर रहा है। और प्रोटेक्शन में यहाँ पर आपको ड्रैगन टेल का प्रोटेक्शन दिया है, लेकिन साउंड के लिए यहाँ पर सिंगल स्पीकर दिया है और 3.5 का ऑडियो जैक भी नहीं दिया। जिस प्राइस पॉइंट के ऊपर ये फोन आ रहा है, डुअल स्पीकर तो देना था, बट सिंगल स्पीकर होने के बावजूद आपको जो लाउडनेस है वो अच्छी खासी मिलती है, डिटेल्स भी अच्छी प्रोड्यूस करता है और हल्का हल्का बेस भी आपको फील होगा। वैसे सॉफ्टवेयर की बात करें तो ये device out of the box Android thirteen लेकर आता है, जो कि फनटच ओएस पर बेस है। सॉफ्टवेयर क्लीन तो नहीं बोलूंगा क्योंकि काफी सारे फालतू के ऐप्स आपको शुरुआत के अंदर देखने को मिलते हैं जिनको आपको अनइंस्टॉल करना पड़ेगा। हॉट गेम्स और हॉट ऐप्स वाली जो बीमारी है उसको भी आपको सेटिंग्स में जाकर डिसेबल करना पड़ेगा, तब जाकर बोला जाएगा कि सॉफ्टवेयर क्लीन है। वैसे सॉफ्टवेयर काफी अच्छे से ऑप्टिमाइज है, स्टेबल है, कोई बग्स वगैरह देखने को नहीं मिलते। इस फोन के साथ में आपको दो ओएस अपडेट मिलेंगे, साथ ही साथ तीन साल के सिक्योरिटी पैच मिलेंगे। परफॉर्मेंस के लिए ये डिवाइस मीडियाटेक के seven thousand 7200 प्रोसेसर को पावर करता है, जो कि काफी पावरफुल 5G processor है। सिक्स एन एम पर बेस से पावर एफिशिएंट है, L P D D R four X RAM मिलती है, U F S two point two का स्टोरेज टाइप है। सबसे पहला तो आप बेंचमार्क स्कोर देखो, काफी अच्छे स्कोर्स निकल कर आते हैं। स्टोरेज के अंदर रीड एंड राइट की जो स्पीड है वो भी काफी अच्छी है, हालांकि U F S three point one जितनी तो नहीं है, लेकिन U F S two point two के हिसाब से आपको अच्छी देखने को मिलती है। अब ये जो मीडियाटेक का प्रोसेसर है, डे टू डे टास्क आपको काफी अच्छे से करवा देगा। ऐप ओपनिंग से लेकर अच्छी खासी मल्टीटास्किंग आप इसके साथ में कर सकते हो, फोन बिल्कुल भी लैग नहीं करता। इसके अलावा अच्छी खासी गेमिंग भी आपको करवा देगा। आईकू का फोन है तो गेमिंग खराब हो कैसे हो सकता है। बीजीएमआई में आपको स्मूथ पे एक्सट्रीम सेटिंग का ऑप्शन दिया है, बिना किसी फ्रेम ड्रॉप के एक स्टेबल गेम प्ले ये फोन आपको करवा देगा। जायरो भी बहुत ही स्टेबल है, काफी अच्छे से काम कर रहा है। इनिशियली मैंने इस फोन के साथ में ज़्यादा गेमिंग नहीं करी, लेकिन हाँ एक से डेढ़ घंटे गेमिंग करी थी तो वहाँ हीटिंग जैसा कोई इशू नहीं था। लेकिन जब मैंने इस फोन के साथ में अंतुतु स्कोर और गीक बेंच स्कोर्स को टेस्ट किया तो वहाँ पर फोन का जो टेम्परेचर है वो 45 डिग्री के आसपास चला गया था, जो कि नॉर्मल से थोड़ा ज़्यादा है, लेकिन ओवर हीटिंग जैसा कुछ नहीं है। बाकी डिटेल रिव्यू के अंदर इसको काफी अच्छे से टेस्ट करेंगे। बात करते हैं इस फोन की बैटरी को लेकर, तो यहाँ पर आईकू वालों ने क्या किया है कि इस फोन को स्लिम बनाने के चक्कर में बैटरी कैपेसिटी को कम कर दिया। काफी लोगों को इस फोन की बैटरी को लेकर कंसर्न है कि भाई कम आपको मिलती है तो बैटरी बैकअप कैसा रहेगा। तो ये डिवाइस सिर्फ 4600 एम एच की बैटरी के साथ में आता है, साथ में 66 वोल्ट की फास्ट चार्जिंग भी दी है। इसके बावजूद फोन का जो बैटरी बैकअप है वो काफी कमाल का है, जिसका एक सिंपल सा रीजन है कि यहाँ पर जो प्रोसेसर है वो एक पावर एफिशिएंट प्रोसेसर है। इनिशियली मैं सिर्फ इतना बोल सकता हूँ कि सिंगल चार्ज करने में ये फोन आपको एक दिन का बैटरी बैकअप आराम से निकाल देगा। नेटवर्क रिसेप्शन में फोर जी प्लस कंसिस्टेंट है, डुअल फाइव जी फोन है। फाइव जी मैंने इसके साथ में टेस्ट करके देखा था, काफी अच्छी स्पीड आपको देखने को मिलती है, तो वहाँ कोई इशू नहीं है। कॉलिंग के लिए यहाँ पर आपको डुअल माइक मिलते हैं, कॉल क्वालिटी आपको काफी अच्छी देखने को मिल जाती है। कॉल रिकॉर्डिंग करना चाहते हो तो सामने वाले को बिना बताए आप इसकी कॉल रिकॉर्डिंग कर सकते हो। अब एक चीज मुझे इस फोन के मुझे थोड़ी सी सरप्राइजिंग लगी कि ये phone hybrid SIM card slot के साथ में नहीं आता। जनरली इस प्राइस रेंज के अंदर ऐसे फोन बहुत ही कम देखने को मिलते हैं, तो यहाँ पर आप सिर्फ दो सिम कार्ड यूज कर सकते हैं, मेमोरी कार्ड का यूज नहीं कर सकते। तो फोन खरीदते टाइम स्टोरेज का थोड़ा सा देख लेना। अब बात करते हैं इस फोन के कैमरास के बारे में, लेकिन उससे पहले आपको कहीं पर भी वीडियो पसंद आ रहा है तो वीडियो को एक लाइक कर देना और एक छोटा सा कमेंट भी आप कर सकते हो ताकि वीडियो ज्यादा लोगों तक पहुंच सके। तो कैमरा के नाम पर पीछे आपको सिर्फ एक सेंसर देखने को मिलता है, सिक्सटी फोर मेगापिक्सल का सेंसर, जो कि ओ I S feature को भी सपोर्ट करता है और इसका फायदा आपको वीडियो के साथ साथ फोटोज के अंदर भी मिलता है। जैसे डे टाइम में मैंने इस फोन के साथ में कुछ फोटोज लिए थे, डिटेल्स अच्छे होते हैं, स्किन टोन्स और कलर्स भी काफी अच्छे हैं, लाइट कंट्रोल और जो डायनेमिक रेंज है वो भी ये फोन काफी अच्छे से बैलेंस कर लेता है। लेकिन पोर्ट्रेट शॉट्स में कभी कभार एक्सपोजर को लेकर इशू आता है और जो एज डिटेक्शन है वो भी काफी बार मिस कर देता है। नाइट के अंदर फोटोज ब्राइट होते हैं, डिटेल्स भी अच्छे होते हैं, कलर और स्किन टोन्स भी काफी हद तक नेचुरल से होते हैं और नाइट में और लो लाइट के अंदर इसका जो पोर्ट्रेट मोड है वो काफी अच्छे से काम कर रहा है। बट फोटोज को ब्राइट करने के चक्कर में फेस के ऊपर जो स्किन टोन्स है उनको थोड़ा सा अजीब सा कर देता है और वो भी आपको तब पता चलेगा जब आप फोटोज को थोड़ा सा जूम करके देखोगे। नॉर्मली आपको ऐसा कुछ नोटिस नहीं होगा। अब सीधे फ्रंट पर आते हैं जहाँ सोलह मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा है। दिन में यूज करते हो फोटोज में डिटेल्स आपको देखने को मिलेंगे।
कलर और स्किन टोन सब कुछ काफी अच्छे से बैलेंस करके रखता है और सेल्फी कैमरा में जो लाइट कंट्रोल है वो भी बहुत ही अच्छे से काम कर रहा है। बाकी नाइट के अंदर फोटोज ब्राइट होते हैं, डिटेल्स भी मेंटेन करके रखता है। तो सेल्फी कैमरा तो इस फोन का आपको काफी ज्यादा पसंद आएगा। वीडियोस की अगर बात करें तो रेयर कैमरा से आप फोर के थर्टी एफपीएस तक के वीडियोस बना सकते हो। वीडियोस स्टेबल होते हैं, क्वालिटी भी काफी अच्छी होती है। फ्रंट में टेन एटी पे थर्टी एफपीएस तक का ही ऑप्शन देखने को मिलता है। क्वालिटी डिसेंट है और ई I S भी यहाँ पर थोड़ा सा काम कर रहा है। अब सबसे लास्ट में सवाल आता है कि फोन कैसा है, लेना चाहिए या फिर नहीं लेना चाहिए। तो देखो सारे पॉजिटिव और नेगेटिव पॉइंट मैंने आपको बता दिए। मेरे अकॉर्डिंग तो ये फोन एकदम बैलेंस फोन है। Display, camera, battery, processor, design सब कुछ आपको मिल रहा है और प्राइस पॉइंट भी काफी सही है। हाँ, कैमरा अगर थोड़ा सा इंप्रूव हो जाए और जो छोटे मोटे बग्स है वो फिक्स हो जाए तो ये फोन आपको एक काफी अच्छा एक्सपीरियंस दे सकता है। बाकी इसकी डिटेल टेस्टिंग चल रही है, बहुत ही जल्दी आपसे डिटेल रिव्यू शेयर करूंगा। कोई सवाल है तो नीचे कॉमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो। फिलहाल के लिए iQOO Z7 Pro को लेकर इस वीडियो में बस इतना ही। वीडियो पसंद आए तो लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। मैं मिलता हूं किसी नेक्स्ट वीडियो में किसी नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।